हेलो यूर्यूवन चलिए इस वीडियो में देख लेते हैं वोड़ा फॉन आइटा के स्टॉक को देखे दोस्तों पिछले एक साल में स्टॉक में अल्मोस्ट वन रेट ट्टी सेवन परसेंट के रिटन देखने को मिले हैं और अगर हम पिछले साल एपरिल के बात करेंगे त आपको बताने वाला हों दोस्तों तो वीडियो को पूरा ध्यान से सुनिएगा अभी देखे यहां पर क्या हुआ नीचे के साइड में एक सपोर्ट जोन है यहीं पर आने के बाद आप देख सकते हो स्टॉक मल्टीपल टाइम यहीं से उपर के और इसमें हमें बाउंस करता जब स्टॉक की प्राइस यहीं पर आती है यहीं पर आने के बाद में यहीं से हमें इसमें रिजेक्शन देखने को मिलते हैं ठीक है अब यह ऐसा क्यों होता है देखे दोस्तों यहां पर क्या होता है जब भी प्राइस नीचे के साइड में आती है सब लोगों को लगता है क पहले भी यहाँ पे support लिया है, तो इसका मतलब है कि जब भी यहाँ पे आ जाएगा, लोग यहाँ से entry बनाएंगे और यहाँ से उपर की ओर स्टॉक चाहेगा, वैसे ही उपर के साइड में जब भी आता है, तो लोगों को लगता है कि यहां से आप लोग इसमें से exit करेंगे और stock की price यहां से fall हो जाएगी तो exactly यही होते वे repeat होते वे दिखाए देता है लेकिन हमेशा ऐसे होता है क्या लेकिन हमेशा इसे नहीं होता है दूस्तों देखिए कभी न कभी यहां पे यह level तूटना है कभी न कभी उपर ही और breakout होना है या कभी न कभी नीचे के side में breakdown भी होना है अभी देखिए फिलहाल stock जो है exactly यहीं पे यानि के 18.50 पे rejection लेके फिर से fall कर रहा है और यहां से हलका से support लगे फिर से दो candle हमें उपर की और जाते वी दिखाई दे रहे है अभी यहां पे फिर से rejection ले सकता है हो सकता है इन केस यहां पे breakout होके 19 के उपर अगर candle sustain करके closing दे देती है तो further stock में और भी शांदा return जो है generate होते वी दिखाई दे सकते है इन केस यहां से fall भी करता है तो फिर यहां पे क्या बना अभी यह जो resistance था वो यहां पे support बन जाएगा जैसे कि आप यहां पे देख सकते हो breakout होने के बाद में fall किया support लिया फिर उपर गया ठीक है ऐसे ही यहां पे भी हो सकता है यहां ही से हमें उपर की और bounce देखने को मिल सकता है यह फिलाल के लिए यह उपर के साइड में resistance नीचे की साइड में support यह दो zone जो है बहुत जादा important है आप चार्ट पे draw करके रख लीजिए आपको बहुत काम आने वाले हैं ठीक है यहां तक आपको टेक्निकल चार्ट समझ में आ चुका होगा अब हम चलते हैं टिकर्टे वेबसाइट पे वहां पे कुछ नेगेटिव पॉइंट्स में आपको बताना चाहूंगा जिसे कि आपको decision लेने में आसानी हो आदूस्तर वीडियो में आगे बढ़ने से प करन प्राइस देखने को मिल जाएगी है सबसे पहले हम बात कर लेते हैं scorecard की performance लो देखने को मिल रही है valuation इसका high है growth low है profitability average है not good not bad है ठीक है entry point देखें दोस्तो entry point stock is in the overboard zone मतलब stock overboard zone में है हैं तो entry point बहुत ही खराब बता रहा है मतलब यहां पर entry नहीं बन सकती और सबसे में इंपोर्टन चीज रेड़ फ्लैक ठीक है यहां पर moderate numbers of red flag देखने को मिल रहे हैं जो कि आगे negative point देखें देखें जो भी stock में आपको red flag दिखाई देते हैं थोड़ा सा उन से दूरी ही र लेते हैं forecast and rating analyst हमें क्या सला देते हैं बाइं की 16 analyst 25% कि सला दे रहे हैं जो की आगें negative point है पीएस में बात करेंगे दो वड़ा फोन आइडिया के भारती एरटेल है भारती एक्सा कॉम है भारत टाटा आगर सब्सक्राटेश की बात करेंगे तो आप देख सकते हैं डार्क ब्लू के थाइस पराहर कहीं भारती एके कोनम का जो में यहां पर यहां फे शॹूली में देखने को मिल रहा है और भारती एक्सा कॉमयर में यहां यहां पर इसको दिखने को मिल हाइक किसमें आइडिया में ठीक है आयोप सो यहां तक तो आपको दी गई जानकरी समझ में आच चुके होगी तो दोस्तों डिसेजन आप कराएगा वीडियो सिर्फ और सिर्फ एजुकेशनल परपस के लिए बनाएगी है कोई भी बाइंग रिकमेंटेशन इस वीडियो में नहीं दी गई है तो दोस्तों चली मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में